वाणिज्य मंत्रालय से मिली जानकारी के मुताबिक चालू वित्त वर्ष की अप्रैल जून तिमाही में बासमती चावल का निर्यात पच्चीस दशमलव पाँच चार फीसद बढ़कर एक दशमलव एक पाँच अरब डॉलर का हो चुका है। वाणिज्य मंत्रालय ने कहा है कि एपीडा ने जलवायु आधारित उपज मॉडल का उपयोग करते हुए खरीफ सत्र 2022-23 के दौरान खेती के रकबे का अनुमान लगाने और फसल के स्वास्थ्य तथा सुगंधित एवं लंबे अनाज वाले चावल की अपेक्षित उपज का आकलन करने के लिए एक सर्वेक्षण शुरू किया है। वैश्विक महामारी कोविड 19 की वजह से लगाए गए प्रतिबंधों के कारण दो साल के अंतराल के बाद सर्वेक्षण किया जा रहा है। बासमती चावल एक पंजीकृत भौगोलिक संकेतक वाला कृषि उत्पाद है, यानी जीआई वाला। वहीं सर्वे मॉडल के अनुसार सात बासमती उत्पादक राज्यों पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में और जम्मू कश्मीर में जिला स्तर पर चयनित किसानों के सैंपल ग्रुप के आधार पर खेत आधारित और उपग्रह चित्रों के माध्यम से सर्वे किया जा रहा है। इसमें कहा गया है कि सटीकता के स्तर का पता लगाने के लिए जीपीएस पॉइंट रिकॉर्ड किए जाने हैं और सर्वेक्षण में भाग लेने के समय प्रत्येक किसान की तस्वीरें ली जा रही हैं, क्योंकि 10 साल में हमने देखा है कि बासमती का export दोगुना हो चुका है। भारत ने पिछले तीन वर्षों में बारह बारह अरब डॉलर के बासमती चावल का निर्यात किया है। वर्ष 2021-22 में भारत से बासमती चावल के कुल निर्यात में Saudi Arab, Iran, Iraq, Yemen, UAE, US, UK, Kuwait, Qatar और ओमान की हिस्सेदारी करीब 80 फीसद रही है। वहीं बासमती चावल भारत से निर्यात के लिए सबसे बड़े कृषि उत्पादों में से एक है। वर्ष 2020-21 के दौरान भारत ने चार दशमलव जीरो दो अरब डॉलर मूल्य के छियालीस लाख तीन हजार टन बासमती चावल का निर्यात किया है। पिछले 10 वर्षों में बासमती चावल का निर्यात दोगुने से अधिक हो गया है। वर्ष 2009-10 के दौरान बासमती चावल का निर्यात दो दशमलव एक सात मिलियन मीट्रिक टन दर्ज किया गया था। अपीडा अपनी शाखा बीईडीएफ के माध्यम से बासमती चावल की खेती को बढ़ावा देने में राज्य सरकारों की सहायता कर रहा है। एपीडा और बीडीएफ द्वारा आयोजित किए जा रहे विभिन्न जागरूकता कार्यक्रमों के माध्यम से किसानों को अंतर्राष्ट्रीय मानकों को पूरा करने के लिए प्रमाणित बीजों के उपयोग, अच्छी कृषि पद्धतियों और कीटनाशकों के विवेकपूर्ण उपयोग के बारे में जानकारी दी जा रही है। मंत्रालय की तरफ से जारी एक बयान में कहा गया है कि भारत बासमती चावल की खेती की एक भारतीय परंपरा है और इस परंपरा को बनाए रखना एक सामूहिक जिम्मेदारी है, क्योंकि वैश्विक बाजार में बासमती चावल की भारी मांग देखने को मिल रही है। Bureau report, market times TV.